Hey guys, this is Vineet here, welcome to my channel. So मुझे काफ़ी लोगों का क्वेश्चन आया है कमेंट्स में, मैसेजेस में कि वोकैब लर्न नहीं हो रहा है, वोकैब कैसे इंप्रूव करें। तो देखिए, जैसे कि आप जानते हैं, वो क्या जो हमारा English का एग्ज़ाम होता है, बैंकिंग बेस्ड हो या SSC जो भी हो, उसमें वोकैब का रोल बहुत ज़्यादा है। तो बैंकिंग का जैसे कि आप जानते हैं, क्लोज टेस्ट हो गया, फिलर्स हो गया, नॉर्मल सिनोनियम एंटोनियम्स जो आरसीज में आते हैं, ये जो आरसीज में आते हैं ये हो गए। फिर बहुत और भी क्वेश्चन हैं जो वोकैब पे डिपेंड करते हैं, ठीक है। तो काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन वोकैब पे डिपेंड करते हैं। वर्ड करेक्शन जो आ जाते हैं बहुत बार, वर्ड रिप्लेसमेंट वाले, फ्रेज रिप्लेसमेंट वाले, ये आपको अगर वोकैब अच्छे से नहीं आता होगा तो बहुत मुश्किल है English में स्कोर करना। तो इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि आप इम्प्रूव कैसे कर सकते हैं vocabulary और क्या-क्या कर सकते हैं। काफ़ी क्वेश्चन जैसे मुझे ये भी आए हैं कि आप वर्ड पावर मेड ईजी कर सकते हैं या किरण के बुक्स हैं वो उसमें से पढ़ें तो हो जाएगा क्या। तो मैं आपको जितने भी वो सब सवाल है उसके आंसर्स I hope इस वीडियो से आपको मिल जाएंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले Oliveboard पे लाइव मॉक चल रहा है आरआरबी असिस्टेंट का, ठीक है, ऑफिस असिस्टेंट का। तो आप ये लगा लीजिए, ये आज सेवन पी एम तक अवेलेबल है। उसके बाद अपना रैंक परसेंटाइल सब देख पाएंगे। तो ये सैटरडे संडे है और वेडनेसडे थर्सडे RRB PO का होता है, तो आप रजिस्टर कर लीजिएगा। और काफ़ी लोगों ने ऑलरेडी ये दे दिया है मॉक। तो इसमें अगर मैं आपको ऊपर ऊपर से बताऊं तो seventy, seventy to seventy five plus तो स्कोर होना चाहिए आपका मॉक के लेवल के अकॉर्डिंग। बहुत लोगों ने seventy eight point seven five भी लाया है, जो मेरे ग्रुप पे है, मैंने देखा है उनके स्कोर्स काफ़ी अच्छे किए हैं। तो सेवेंटी प्लस तो जिनका सेवेंटी से नीचे है तो आप देखिए आपने क्या मिस्टेक्स किया, इसमें आपका सेवेंटी से नीचे नहीं होना चाहिए, ठीक है। सो let me know आपके क्या स्कोर्स आए हैं इसमें और आपको क्या लगता है आपने कहाँ गलत किया, वो चीज़ आप देखिए और उस पर वर्क कीजिए। और बाकी इनका Oliveboard का सेल भी चल रहा है SSC और बाकी सब exams पे, ये बैंकिंग का है तो आप ये भी ले सकते हैं, आप देख लीजिएगा अगर आपको लेना है तो। मॉक जो इनका लाइट और बैंकिंग एलीट होता है, ये आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं अपने यूज़ अपने अकॉर्डिंग, और मेरा कोड यूज़ कर सकते हैं फॉर एक्स्ट्रा discount, ठीक है। So let's get back to the video. तो देखिए, पहले तो आपको अंडरस्टैंड करना पड़ेगा, समझना पड़ेगा एग्ज़ाम क्या डिमांड करता है। जैसे अब दो एग्ज़ाम की बात कर लूँ मैं, एक हो गया अपना Bank exams, एक हो गया अपना SSC CGL। तो ये दोनों में English में थोड़ा फ़र्क है। Bank का English अलग है, SSC CGL का थोड़ा अलग है। SSC CGL में ज़्यादा इडियम्स, फ्रेजेस ये सब भी काफ़ी पूछे जाते हैं। Bank में इतना नहीं पूछा जाता। Bank में आप देखेंगे एरर, एक फिक्स्ड पैटर्न है। बैंकिंग का जो है वो एक फिक्स्ड पैटर्न है, तो आपको वो पैटर्न समझना है। SSC का भी एक फिक्स्ड पैटर्न है। तो ये फिक्स्ड पैटर्न में मैं आपको English के स्ट्रैटेजी वीडियोस में बता चुका हूँ।
क्या क्या आता है, आरसीज आता है, एरर डिटेक्शन आता है, पैराजम्बल या सेंटेंस रिप्लेसमेंट आ जाता है, फिलर्स, क्लोज टेस्ट, यही सब आते हैं। यही सब बल्क एकदम 90% क्वेश्चंस यही होते हैं हमेशा। कभी कभार कुछ नया पैटर्न कर दिया तो कर दिया, अदरवाइज यही क्वेश्चंस आते हैं हमेशा। तो आपको ये समझना पड़ेगा कि क्या एग्जाम क्या डिमांड करता है, ठीक है, SSC क्या करता है, Bank क्या करता है, उसके अकॉर्डिंग आपको पढ़ना है। तो आपको एग्जाम पैटर्न पता चल गया, तो आप क्या देखोगे, प्रीवियस ईयर पेपर्स देखोगे पहले। प्रीवियस ईयर पेपर्स पाँच साल का उठा लो, ठीक है, last learn vocab from past five year papers. तो इस पाँच साल में क्या क्या आया है आप वो देख लो, क्या क्या है मैं आगे बताता हूँ आपको। जैसे फ्रीक्वेंटली यूज्ड वर्ड्स भी होते हैं, अभी वो भी आगे बताऊंगा मैं आपको, ठीक है। तो, तो देखिए अभी जैसे लास्ट ईयर पेपर्स हुए तो आरसी में क्या वर्ड, वर्ड वर्ड्स पूछे गए, cloze test, fillers, synonym, antonyms या वर्ड रिप्लेसमेंट, ये सब जो भी है इसमें क्या वर्ड्स पूछे गए, ये वर्ड्स आप पढ़ लो, मेमोराइज कर लो, देख लो, लिख लो कहीं पाँच साल के पेपर्स, क्योंकि ये काफ़ी एग्जाम में वापस से रिपीट भी हो सकते हैं। और ये सब वर्ड्स वैसे होते हैं जो या तो ट्रेंडिंग हो या फ्रीक्वेंटली यूज्ड हो या नॉर्मल कभी-कभी नए वर्ड्स भी आ जाते हैं, तो आपका ये काफ़ी कवर हो जाएगा पहली बात तो, अगर आप लास्ट ईयर पेपर्स देख लेंगे तो। प्रैक्टिस होगा वो तो अलग है, ठीक है। फिर फ्रीक्वेंटली यूज्ड वर्ड्स आपको कहाँ से मिलेंगे करने को, एडिटोरियल से करने को मिलेंगे, जो मैं कहता हूँ कि आप देख लो अगर आपका English वीक है तो। अब देखिए एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ, अब जो बच्चे अच्छे एकदम English मीडियम और अच्छे थे स्कूल में, उनका रीडिंग अगर ग्रेजुएशन भी उनने थोड़ा ऊपर कुछ अच्छा वाला किया है, ऐसे अच्छा वाला इन द सेंस इंजीनियरिंग वाला कर लिया है या बहुत अलग-अलग कुछ ऐसे किया है जिसमें एक्सटेंसिव यूज़ होता है English का, तो उनका रीडिंग एबिलिटी जो होगा वो हिंदी मीडियम में जो थे उनसे थोड़ा फास्ट होगा, तो वो थोड़ा जल्दी कर सकते हैं को-, कोप अप English के साथ, बट बाकी लोग नहीं कर पाएंगे। तो उनके लिए एडिटोरियल्स पढ़ना या न्यूज़ कुछ तो पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है कि उनका रीडिंग और स्किमिंग एबिलिटी बढ़े। स्किमिंग मतलब आप फटाफट देख लें आरसी में क्या है, आपको पूरा रीड करने का ज़रूरत नहीं होता हमेशा आरसी, अनलेस वो मेंस का हो। तो ठीक है, तो आप एडिटोरियल्स पढ़ो अगर आपका वीक है तो। और एडिटोरियल्स का जो स्ट्रैटेजी वीडियो है ये आप देख लेना, मैंने डाला है कि आप कौन सा कर सकते हो, इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, ठीक है। तो आप देख लेना, इधर से आपका अच्छा वोकैब कवर होगा, आपको सब्जेक्ट वर्ब अग्रीमेंट सीखने मिलेगा, ठीक है। तो ये वीडियो आप देख लेना एडिटोरियल्स का जो मैंने डाला था, लिंक मिल जाएगा। तो आप एडिटोरियल्स पढ़ोगे एवरी डे तो आपको नए वर्ड्स मिलेंगे, रीडिंग आपका अच्छा होगा, सब काफ़ी फ़ायदे हैं उसके, ठीक है। या तो अगर कुछ कुछ लोगों को एडिटोरियल्स पसंद नहीं होगा, सबका अपना चॉइस होता है, तो आप नॉवेल्स पढ़ सकते हो। ये लेकिन बहुत बड़ा होता है तो सबको ये भी शायद पसंद ना आए, तो आप न्यूज़पेपर पढ़ लो, ठीक है। न्यूज़पेपर में कुछ कुछ पढ़ लो, एकदम टेक्निकल जार्गन भी नहीं होना चाहिए। जार्गन मतलब आप मीनिंग देखना क्या होता है इसका, ठीक है।
एकदम टेक्निकल भी नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो आप वैसे पढ़ सकते हो। अभी जैसे मैं फ्रीक्वेंटली यूज़ में बता रहा हूँ, ऑप्टिमिस्टिक, एस्टाउंडिंग, ऑस्टेंसिबल, प्रेडिकामेंट और भी काफ़ी वर्ड्स मिल जाएंगे। तो अगर आपको इन वर्ड्स का जो मैंने लिखा है इसका मीनिंग अगर आपको नहीं पता तो आपका वोकैब अभी तक अच्छा नहीं है, ठीक है। तो आपको इन वर्ड्स का मीनिंग नहीं पता तो आप अभी से लगो और ध्यान दो वोकैब पे। अगर English काफ़ी स्कोरिंग सब्जेक्ट है, ठीक है, क्योंकि ऐसे वर्ड्स और ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जो आप ऑलरेडी प्रैक्टिस कर चुके हो, अगर आपको आता है तो आप काफ़ी अच्छा स्कोर कर लोगे। क्योंकि बहुत बार क्या होता है मैथ्स और एलआर में पता नहीं क्या होगा, कैसा लेवल आएगा, तो English ही एक है जो आपको ऊपर पहुंचा सकता है। जैसे कि आप मेरे भी देख सकते हैं, एक दो बार कम आया तो मुझे English ने काफ़ी ऊपर पहुंचा दिया। जैसे मेरा IBPS PO mains में थर्टी थ्री पॉइंट कुछ आया था मुझे English में, तो उसकी वजह से मेरा स्कोर काफ़ी हाई हो गया, बीस मार्क्स ऊपर हो गए कट ऑफ से। तो आप समझ सकते हो English स्कोरिंग भी है। तो आप पढ़िए, ऐसा नहीं है कि आप छोड़ दीजिए। मैथ्स और एलआर जिनको ज़्यादा आता भी है ना, वो भी अटक सकते हैं मेंस में, मैथ्स में, तो ध्यान रखिएगा ये, ये बात का। फिर ट्रेंडिंग देखिए, ट्रेंडिंग वर्ड्स भी आपको एडिटोरियल से मिल जाएंगे, क्योंकि एडिटोरियल्स क्या होता है बेसिकली आपने देखा होगा न्यूज़ कटआउट ही होता है, न्यूज़ पे ही होता है, रिसेंट न्यूज़ पे ही होता है एकदम, और न्यूज़पेपर से ही मिलेगा। ट्रेंडिंग वर्ड्स और कहाँ से मिलेगा आपको? बाकी अगर कोई चैनल्स आप फॉलो करेंगे Telegram पे तो आपको मिल सकता है, जैसे निमिषा मैम का हुआ वीकली वोकैब, वीकली वोकैब और मंथली वोकैब, ये सब उधर आता है, तो आप उधर से भी कर सकते हैं, ठीक है। बट कुछ पढ़ेंगे तो आपका बेटरमेंट होगा उससे, ठीक है। तो रीड करो, ये सब करो तो आपको इससे काफ़ी कुछ पता चलेगा। फिर देखिए अब पढ़ना कैसे है, ये बहुत बड़ा सवाल है कि पढ़े कैसे, रट्टा रटते रहें, मेमोराइज करते रहें, तो यार इतना पॉसिबल नहीं है, सब जानते हैं, बहुत मुश्किल है इतना करना। मैं फॉलो क्या करता हूँ, मुझे जितना वर्ड्स एक बार आ गया, मुझे इतना आता है, तो मैं थीम बेस्ड अप्रोच देखता हूँ, ठीक है। मैं सेंटेंस का या पैसेज का थीम देखता हूँ, वो कहना क्या चाह रहा है। अभी जैसे देखिए एक एग्जाम्पल बताता हूँ मैं, ही वॉज, अभी जैसे एडवर्सिटी का मीनिंग क्या है, इसका मीनिंग क्या है अगर मैं पूछूँ तो आपको अगर नहीं पता तो आप हिंदी में सोचिए क्या है, पहले वो सेंटेंस पढ़िए। He was always happy even during times of adversity. Even मतलब समझ रहे हैं, कॉन्ट्रास्ट आ गया, ठीक है, दोनों में डिफरेंस है। वो खुश था खराब समय में भी, इसका मतलब। तो एडवर्सिटी का मतलब समझ में आ रहा है मुझे कि खराब समय होगा तो डिफिकल्ट टाइम्स हो सकता है। तो अब ऐसा सवाल आएगा तो आप आंसर कर पाओगे। तो मैं हमेशा थीमेटिक अप्रोच, मेरा ये अप्रोच होता है। मुझे अगर मीनिंग नहीं भी पता, क्योंकि देखिए इट इज़ द ट्रुथ कि मीनिंग सबका बहुत मुश्किल है याद करना, तो आपको थीम से पता चलना चाहिए, तो ये आप फॉलो कीजिए। फिर देखिए सेकंड अप्रोच रूट वर्ड्स का है, रूट वर्ड्स के लिए बुक भी है जो मैं आगे आपको बताऊंगा, तो ये भी आप कर सकते हैं। ये आप सीधा क्या करो, आप इसको गूगल पे सर्च कर लो, तो आपको रूट वर्ड्स मिल जाएंगे। तो कॉन्ट्रा, काउंटर जैसे वर्ड्स अब हुए। तो देखिए कॉन्ट्रा और काउंटर मतलब अगेंस्ट होता है, ठीक है। तो अगर मैं कॉन्ट्राडिक्ट का मतलब पूछूं आपसे, इनका मीनिंग पूछूं, अगर इनका मीनिंग क्या होगा कॉन्ट्राडिक्ट एनकाउंटर, तो आप बता पाओगे क्योंकि आपको रूट वर्ड्स पता है। तो आप ये गूगल पे सर्च कर सकते हो कि रूट वर्ड्स, या आप बुक्स से कर सकते हो। बुक्स अभी आपको पता है कौन से कौन से, मैं बताता हूँ आपको नेक्स्ट पे। तो word power made easy, Kiran, ये बुक्स में आपको मिल जाएंगे काफ़ी रूट वर्ड्स। तो अभी बहुत सवाल मुझे क्वेश्चंस ये भी आते हैं, मुझे इसमें क्वेश्चंस क्या आते हैं कि अब अगर हम वर्ड पावर मेड ईजी पूरा कर लें तो हो जाएगा क्या, किरण पूरा कर लें तो हो जाएगा क्या। देखिए पूरा करना तो ठीक है, पूरा आप करेंगे तो डेफिनेटली आपको बेनिफिट मिलेगा, बट एक बुक करने से अगर पूरा हो जाता तो ये भी सोचिए कि काफ़ी लोग जो ये बुक कर भी चुके होंगे, काफ़ी लोगों के सबके ही exams निकल जाते, बहुत अच्छा करते, बट ऐसा होता नहीं है एक्चुअल में। तो आपको जो है एक्स्ट्रा एफर्ट तो लगाना ही होगा, ठीक है। Extra effort in the sense जो जो मैंने बताया, आपको थोड़ा-थोड़ा अलग से कुछ करना होगा जो आपको डिफरेंट बनाए दूसरों से, जो आपको थोड़ा आगे करे, ठीक है। तो एक बुक करने से आपको बेनिफिट बहुत मिलेगा, ये बोल देता हूँ मैं, बेनिफिट है, ऐसा नहीं है कि बेनिफिट नहीं है, बट वो चीज़ आपको आगे करेगा कि नहीं ये श्योरिटी नहीं है। तो इसके लिए आपको थोड़ा एक्स्ट्रा एफर्ट लगाना पड़ेगा। आप हर दिन एटलीस्ट पंद्रह से तीस वर्ड तो करो एवरी डे। आपको वोकैब में या कुछ में कहीं ना कहीं वर्ड्स मिलेंगे, आप जैसे भी करना चाहते हैं नोट करके या पढ़ के। नोट करना पॉसिबल नहीं होगा, एक टाइम पे जाके हज़ारों वर्ड्स हो जाएंगे तो नोट करना पॉसिबल नहीं होता है। तो आप वर्ड डॉक्यूमेंट या कुछ बना लो, ठीक है। और मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है उसको रिवाइज़ करना। आप सैटरडे या संडे एक दिन ऐसा रखो जि-, जिस दिन आप बस रिवाइज़ करोगे, नो न्यू वर्ड्स, ठीक है, no new, new words to be remembered, to be memorised that day. So just revise what you have done in the whole week, ठीक है। तो आप वो चीज़ कीजिए, और रिवाइज करना ही बहुत इंपॉर्टेंट है। बिना रिविजन के ना जीए होगा ना वोकैब होगा, कुछ भी नहीं होने वाला है, ठीक है। प्रैक्टिस भी क्या होता है मैथ्स और एलआर का, रिविजन ही होता है एक तरीके से। आप वही चीज़ बार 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 प्रैक्टिस कर रहे हो तभी जाके आपको वो दिमाग में बैठ जाता है। अभी फॉर्मूला कुछ पूछोगे, मुझे कैसे पता अमाउंट क्या, अमाउंट का फॉर्मूला क्या है कंपाउंड इंटरेस्ट में, प्रिंसिपल क्या होता है, इंटरेस्ट, क्योंकि मैं इतना बार कर चुका हूँ, आप इतना बार कर चुके हैं, आपको पूछूंगा इसके लिए आप बता देंगे। स्पीड डिस्टेंस अपॉन टाइम होता है, क्योंकि ये कर चुके हैं हम लोग बहुत बार प्रैक्टिस। तो यही चीज़ आपको English के साथ भी करना है, वोकैब के साथ। फिर ये सवाल आता है कितने वर्ड्स करें तो सफिशिएंट होगा, तो इसका आंसर तो कुछ नहीं, सफिशिएंट तो कितना भी कर लो नहीं होगा, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, जब तक आपका सिलेक्शन ना हो जाए तब तक आपको पढ़ते रहना है, ठीक है। तब तक आपको नए वर्ड्स मिलते रहेंगे। मैं एग्ज़ाम देते रहा, मेरे सब एग्ज़ाम निकले, तो मैं जब तक मुझे जो जो नए वर्ड्स मिले मैं हमेशा गूगल करते ही रहता था, करते ही रहता था कि अच्छा इसका मीनिंग ये होगा, इसका मीनिंग ये होगा। उसको बार बार देखने, बार बार देखने के बाद याद होता है, ठीक है। तो मल्टीपल रिवीजन ही एक की है याद करने का, और कुछ भी ऐसा नहीं है, किसी का भी दिमाग ऐसा नहीं है। एक्सेप्शन छोड़ दीजिए, एक्सेप्शनल केस, नॉर्मल केसेस सोचिए कि आपने आज पढ़ा, आपको दस, दस दिन तक याद रहेगा या एक साल तक याद रहेगा, वैसा किसी का दिमाग नहीं होता है, ठीक है। तो ये मल्टीपल रिवीजन जब होता है तभी ही आपको वो चीज़ याद रहता है। तो आपको ये चीज़ देखना है, मल्टीपल रिवाइज करना है, और अगर आपको कुछ क्वेश्चन होगा तो आप कमेंट में पूछ लेना मुझसे। आई होप इस वीडियो से आपको थोड़ा क्लैरिटी मिलेगा और थोड़ा डायरेक्शन मिलेगा कि आप वो कैप कैसे कर सकते हैं, कहाँ से कर सकते हैं, ठीक है। So that's it from my side. अगर आपको कुछ भी डाउट होगा तो आप पूछ लीजिएगा, एंड अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो do not forget to subscribe so that you don't miss out on any such updates and strategies. Thank you and keep preparing.